गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं डॉक्टर B B Jaimini आज आपको एडवांस कैलकुलस में नया चैप्टर शुरू करता हूँ। ठीक है, अभी पिछले लेक्चर में अपन ने अनंत स्पर्शियाँ पढ़ रहे थे, अनंत स्पर्शियाँ चैप्टर ख़त्म हो गया अभी, है ना। अब नेक्स्ट चैप्टर है जो आपके सिलेबस में दे रखा है वो है अनवलोप, Envelopes. ठीक है, तो सबसे पहले तो आज अपन ये समझेंगे कि अनवलोप क्या होता है, और फिर अपन जो कर्व दे रखे होते हैं कोई भी, ठीक है, उन कर्वों के बहुत सारे कर्व मिलकर के एक कुल बनाते हैं जिसको अपना वक्रों का कुल बोलते हैं, उसको समझेंगे। फिर उस वक्र कुल के लिए जो अनवलोप होता है वो कैसे निकाला जाता है, इस पर आज अपना अध्ययन रहेगा। ठीक है, तो आज अपन एक नया चैप्टर शुरू करते हैं, अनवलोप। ठीक है, तो सबसे पहले तो अपन ये समझते हैं कि फैमिली ऑफ कर्व्स, वक्रों का कुल क्या होता है। मतलब फैमिली बहुत सारे कर्व्स की होती है, बहुत सारे कर्व्स मिलकर के, जैसे अपनी एक फैमिली होती है, बहुत सारे फैमिली मेंबर्स मिलकर के एक फैमिली बनाते हैं ना, ऐसे बहुत सारे कर्व मिलकर के एक फैमिली ऑफ कर्व बनाते हैं। ठीक है, उसकी एक ही व्यापक समीकरण होती है। जैसे मैंने कहा कि माना y is equal to m x plus c, c की जगह मैंने रख दिया a under root one plus m square होता है। ठीक है, तो ये इसकी सरल रेखा की व्यापक समीकरण हो गई। वैसे तो सरल रेखा y is equal to m x plus c होती है, लेकिन c की जगह जैसे ही अपन a under root one plus m square रखेंगे तो ये जो समीकरण है ये रेखाओं के वक्र कुल का समीकरण दिखाएगा। ठीक है, तो माना y is equal to m x plus a under root one plus m square एक रेखा का व्यापक समीकरण है, क्योंकि m के विभिन्न मानों के लिए भिन्न भिन्न रेखाएं प्राप्त होंगी। ठीक है, इस समीकरण, इस सभी रेखाओं को एक सरल रेखा कुल फैमिली ऑफ स्ट्रेट लाइंस कहेंगे। ठीक है, y equal to m x plus a under root one plus m square, तो ये एक तरीके से फैमिली ऑफ स्ट्रेट लाइंस होगी। यहाँ पर m के विभिन्न मान के लिए ये, ये सारी सारी लाइनें निकल आएंगी। ठीक है, विभिन्न वक्र निक-, रेखाएं निकल आएगी इस कुल की। तो m को अपन कुल का प्राचल कहेंगे, क्योंकि m के बहुत सारे मान होंगे, उन पर बहुत सारी रेखाएं प्राप्त होंगी, तो इसलिए m को अपन इसका पैरामीटर कहेंगे, प्राचल कहेंगे। ठीक है, तो आते वक्रों के कुल को मैं मान लो एक व्यापक रूप में f x y alpha equal to zero से रिप्रेजेंट कर दूं। ठीक है, तो यहाँ पर जो ये अल्फा है ये आपके इस कुल का प्राचल कहलाता है। ठीक है बच्चों, तो ये जनरल इक्वेशन है फैमिली ऑफ कर्व की, f x y alpha equal to zero, जहाँ पर अल्फा इसका प्राचल या पैरामीटर है। ठीक है, ये मैंने जनरल डेफिनेशन आपको फैमिली ऑफ कर्व और वक्रों के कुल की बताई। ठीक है बच्चों, और ये क्या होता है ये भी मैंने फर्स्ट स्लाइड में आपको समझाया। अब अपन सेकंड स्लाइड में आते हैं, अनवलोप क्या होता है।
ठीक है, तो अन्वालोप वह वक्र है जो एक प्राचल वाले वक्रों के कुल F x y alpha equal to zero, ये कोई वक्र कुल है, इसके प्रत्येक सदस्य को स्पर्श करता है। ठीक है, ऐसा वक्र जो इस F x y alpha equal to zero जो वक्र कुल है, इसके प्रत्येक सदस्य को वो कर्व आपका स्पर्श करता है। ठीक है, तथा उस कर्व के प्रत्येक बिंदु को कुल का कोई सदस्य, कोई न कोई सदस्य स्पर्श करता है। ठीक है, तो वो जो वक्र है प्राप्त होगा हमें, वही अन्वालोप होगा, उसी वक्र को हम अन्वालोप कहते हैं। ठीक है, तो अल्टीमेटली इसकी जो डेफिनेशन है वो तो ये हो गई कि वह वक्र जो एक प्राचल वाले वक्रों के कुल F x y alpha equal to zero के प्रत्येक सदस्य को स्पर्श करता है तथा उस वक्र के प्रत्येक बिंदु को कुल का कोई न कोई सदस्य स्पर्श करता है, तो वह वक्र अन्वालोप कहा जाता है। ठीक है बच्चों, ये इसकी परिभाषा। अब मैथमेटिकल डेफिनेशन है वो भी मैं आपको बता देता हूँ, जिससे अपने को सवाल वगैरह करने हैं और इसको मैथमेटिकली समझना है। तो वो परिभाषा क्या है आपकी, अन्वालोप वह वक्र कुल के ऐसे किसी दो वक्रों के प्रतिच्छेद बिंदु के सीमांत स्थिति मतलब लिमिटिंग केस का बिंदु पथ होता है। ठीक है, जिनके, जिनमें से एक वक्र दूसरे वक्र के साथ दूसरा स्थिर है। ठीक है, एक वक्र दूसरे वक्र के साथ संपाती होने का को प्रवृत्त करता है। ठीक है, ठीक है, ये एक लिमिटिंग केस है, एक वक्र दूसरे वक्र की को टेंड करता है। ये इसकी मैथमेटिकल डेफिनेशन है, इसको मैथमेटिकल टाइप से अपन समझते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट स्लाइड में आपको मैंने इसका गणितीय रूप समझा रखा है, अनुलोप की गणितीय परिभाषा क्या है। ठीक है, तो जैसे मान लो अपन इस स्लाइड में देखते हैं, माना वक्र कुल है आपका, जो जनरल डेफिनेशन है फैमिली ऑफ कर्व्स की वो है F x y alpha equal to zero, ये मैंने आपको समीकरण नंबर एक से दर्शा रखा है। ठीक है, अब मान लीजिए पी बिंदु है, ठीक है, ये इस पर स्थित है, समीकरण नंबर एक में जो वक्र कुल है उस पर कोई पी बिंदु स्थित है, तो इसका मतलब ये है कि इसके सभी सदस्यों को ये संतुष्ट करेगा, तो इसके सदस्य F x y alpha equal to zero होंगे। और मान लीजिए कोई आगे दूसरा alpha increment, delta alpha increment लगता है तो उस पर भी ये सेटिस्फाई होगा, और दूसरा सदस्य इसका F x y alpha plus delta alpha equal to zero होगा। ठीक है, दूसरे आगे डेल्टा अल्फा से बढ़ करके। ठीक है, ये इसका प्रतिच्छेद बिंदु पी वन निकालते हैं अपन, इसके सदस्यों F x y alpha equal to zero और F x y alpha plus delta alpha equal to zero, इनका प्रतिच्छेद बिंदु मान लीजिए अपन ने पी वन है। ठीक है, तो पी वन से दोनों के दोनों कर्व भी गुजरेंगे, तो पी वन से गुजरने वाली जो आपकी वक्र है, ठीक है, बिंदु पथ है, पी वन से गुजरने वाले बिंदु पथ है वो इसकी वक्र हो जाएगी। तो उसका समीकरण क्या होगा, एक लीनियर कॉम्बिनेशन हो जाएगा इन दोनों कर्व का, समीकरण नंबर एक और समीकरण नंबर दो में जो दे रखी है, ठीक है। तो ये मैं इसको इस तरीके से लिखता हूँ, F X Y alpha delta alpha plus lambda into F X Y alpha equal to zero. ये पी वन से गुजरने वाली वक्र का कोई समीकरण, और पी वन आपको पता है कि प्रतिच्छेद बिंदु है, ठीक है, इन दोनों का। तो ये यदि मैं लैम्डा को माइनस वन ले लूँ तो ये क्या समी क्या इक्वेशन बन जाएगी, F X Y alpha delta alpha minus F X Y alpha equal to zero, ठीक है। ये समीकरण अपने को lambda equal to minus alpha प्राप्त होगी, जो ये पी वन बिंदु से गुजरने वाली, ठीक है, कोई कर्व की इक्वेशन है, ठीक। अब मान लीजिए मैं इसको इस तरीके से लिख सकता हूँ, डेल्टा अल्फा मैंने इसमें डिवीजन कर दिया दोनों तरफ, तो उधर तो जीरो से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो ये होगी आपकी equation F X Y X alpha plus delta alpha minus F X Y alpha upon delta alpha equal to zero, जहाँ पर delta alpha should not be equal to zero, ये शर्त है कि नीचे जीरो नहीं होना चाहिए, डेल्टा अल्फा जीरो के बराबर नहीं है, ठीक है। तो नेक्स्ट स्लाइड में अपन मैं इसकी लिमिट ले लेता हूँ, ठीक है। तो पी वन बिंदु यदि पी बिंदु की तरफ सामान्य बिंदु की तरफ अग्रसर करता है, मतलब delta alpha tending to zero हो जाएगा, ठीक है। तो ये पी बिंदु ही हो जाएगा, पी वन बिंदु है जो, भाई पी वन बिंदु है अल्फा प्लस डेल्टा अल्फा पर और पी बिंदु अल्फा पर है, तो डेल्टा अल्फा यदि जीरो हो जाएगा तो पी वन बिंदु पी बिंदु हो जाएगा, तो ये लिमिट होती है, ठीक है। तो P one will tend to point P when delta alpha will tend to zero, ठीक है। तो दोनों तरफ की delta alpha tending to zero limit मैंने ले ली, ठीक। तो ये इस तरीके का एक्सप्रेशन बन गया। अब आपको ये तो पता है delta alpha tending to zero पर F X Y alpha plus delta alpha minus F X Y alpha upon delta alpha derivative होता है, ठीक है। तो ये पार्शियल डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा, आंशिक अवकलन, तो इसको मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ, del F upon del alpha equal to zero, जो मैंने समीकरण नंबर तीन में आपको ये दिखा रखा है। तो इस प्रकार पी के निर्देशांक के, ठीक है, del F del alpha equal to zero एवं वक्र कुल समीकरण नंबर एक को दोनों को संतुष्ट करेंगे, ठीक है। तो एक तो अपने को वक्र की इक्वेशन मिल गई और एक del F del alpha equal to zero मिल गया। ये दोनों समीकरणों से अपन क्या करेंगे, अल्फा का विलोप करेंगे, ठीक है। समीकरण नंबर एक और समीकरण नंबर तीन से अल्फा का विलोप करने पर जो समीकरण प्राप्त होगा वही पी का बिंदु पथ होगा, ठीक है, और यही अभिष्ट अनुवालोप का समीकरण होगा। तो अल्टीमेटली आपको इससे ध्यान आया कि आपको यदि किसी कर्व कुल का अनुवालोप निकालना है तो अपने को क्या क्रियाविधि रहेगी, ठीक है। पहले बात तो अपने को एफ एक्स वाई अल्फा जो इक्वल टू जीरो वक्र कुल है उसके लिए अपने को डिफ्रेंशिएशन करना है, ठीक है। तो del F del alpha equal to zero प्राप्त करना है, ठीक है। तो डेल F x y alpha equal to zero आपके पास वक्रकुल की समीकरण पहले से है, डेल एफ डेल अल्फा भी आपने निकाल लिया, ठीक है। इन दोनों से समीकरणों से अपने को अल्फा को विलोपित करना है। तो जैसे ही अपन इन दोनों समीकरणों से अल्फा को विलोपित करेंगे तो वो जो अभिष्ट समीकरण प्राप्त होगी वही आपकी अनुवालोप की समीकरण होगी, ठीक है। ये आपका वर्किंग रूल रहेगा सवालों को करने का, ठीक है बच्चों। तो अब अपन क्वेश्चंस करके देखते हैं, ठीक है। इससे पहले कुछ स्पेशल केस इन्होंने स्टडी करें आपके, कुछ थ्योरम्स भी है तो वो देख लेते हैं, फिर अपन को एक सवाल लेकर भी आपको इस स्पष्ट करेंगे। स्पेशल केस है इसका कि यदि वक्रकुल का समीकरण कोई आपको विशेष स्थिति में कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन में दे रखा है, जैसे एफ एक्स वाई अल्फा को a alpha square plus b alpha plus c equal to zero, ये आपको दे रखा है, मान लो इस फॉर्म में आपको वक्रकुल की इक्वेशन दे रखी है, ठीक है, द्विघात समीकरण के रूप में। तो समीकरण नंबर एक को मैं यदि अल्फा के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करूँ तो डेल एफ डेल अल्फा आपको प्राप्त हो जाएगा two a alpha plus b, ठीक है। इसको मैं यदि जीरो के बराबर रख देता हूँ डेल एफ डेल अल्फा को, तो अल्टीमेटली अल्फा क्या मिला आपको, जो समीकरण नंबर दो में दे रखा है मैंने, alpha equal to minus b upon two a, ठीक है। तो समीकरण नंबर एक तो आपकी वक्रकुल की समीकरण नंबर हो गई, और समीकरण नंबर दो से del f del alpha equal to zero पर मैंने अल्फा की वैल्यू प्राप्त कर दी। तो समीकरण नंबर दो से अल्फा की वैल्यू मैं दी समीकरण नंबर एक में रख दूँगा तो फिर अल्फा का विलोपन भी हो जाएगा, तो वो जो अभिष्ट समीकरण मिलेगी वो ही आपकी अनुवालोप होगी, ठीक है। ये मैंने काम करा, समीकरण एक में समीकरण दो से अल्फा का विलोप कर दिया, तो उससे अभिष्ट अनुवालोप आपको मिल गया b square minus four a c equal to zero. तो ये स्पेशल केस है कि यदि आपको a x a alpha square plus b alpha plus c equal to zero form में यदि कर कुल के फैमिली ऑफ कर्व की इक्वेशन दे रखी है तो उसका अभिष्ट अनुवालोप b square minus four a c equal to zero ही प्राप्त होगा, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट में अपन कुछ प्रमेय, दो प्रमेय इस पर आधारित अनुवालोप की, तो उनको पढ़ लेते हैं। पहले प्रमेय कह रहा है कि सिद्ध कीजिए कि वक्रों के कुल का अनुवालोप कुल के प्रत्येक सदस्य को स्पर्श करता है। तो ये इसकी परिभाषा भी है अनुवालोप की, कि वक्रों के कुल को ऐसे जो कर्व स्पर्श करता है वही अनुवालोप होता है, ठीक है। तो ये अपन सिद्ध करते हैं। माना वक्र कुल आपका f x y alpha equal to zero है समीकरण नंबर एक, और यहाँ से अपन del f del alpha equal to zero निकालेंगे दो, ठीक है। अल्फा का अपन समीकरण नंबर एक और दो से विलोप करेंगे तो वो अनुवालोप प्राप्त हो जाएगा। मान लीजिए अनुवालोप जो आएगा उसकी प्राचलिक समीकरण x equal to phi alpha और y equal to psi alpha है, जो समीकरण नंबर तीन में मैंने दे रखी है, ठीक है। ये अपने को एक तरीके से पैरामीट्रिक फॉर्म में मान लिया अपन ने, ठीक है, अनुवालोप के इक्वेशन को। अब चूँकि अल्फा के प्रत्येक मान के लिए समीकरण तीन संबंध एक को संतुष्ट करते हैं, ठीक है, करेंगे बिल्कुल, क्योंकि एनवलप की इक्वेशन है। तो f x y alpha equal to zero का अल्फा के सापेक्ष सबसे पहले अपन आंशिक अवकलन करते हैं, ठीक है। तो इससे अपने को मिला del f del x into d x d alpha plus del f del y into d y d alpha plus del alpha del f del alpha equal to zero. ये मैंने इसका मतलब एक कंपोजिट फंक्शन मानते हुए इसको आंशिक अवकलन कर लिया। ये आंशिक अवकलन के चैप्टर में अपन ने पढ़ा है इसको, ठीक है। तो अब यहाँ अपन देखेंगे कि डी एक्स डी अल्फा तो फाइव डैश अल्फा है और डी वाई डी अल्फा है साई डैश अल्फा है और डी एफ डी अल्फा की वैल्यू जीरो अपने को दिखा रखी है। तो ये तीनों चीज़ें अपन रख देंगे तो ये अपने को मिल गया del f del x into phi dash alpha plus del f del y into psi dash alpha equal to zero, ठीक है। इसको मैंने थोड़ा सा सरल करके समीकरण नंबर चार के जैसे लिख दिया, psi dash alpha upon phi dash alpha equal to minus del f del x ऊपर आ गया और नीचे आ गया डेल एफ डेल वाई, ठीक है। अब आप ध्यान से देखेंगे राइट हैंड साइड में तो ये del f del x upon del f del y होता है माइनस का। ये मैंने पिछले आपको जब जब अपन ये पार्शियल डेफिनेशन पढ़ रहे थे वहाँ मैंने बताया था कि स्पर्श रेखा की प्रवणता है, ठीक है, d y by d x है, ठीक है। तो अल्टीमेटली जो अपने को समीकरण चार मिला, एक लेफ्ट हैंड साइड में psi dash upon psi dash alpha upon phi dash alpha और राइट हैंड साइड में d y by d x मिल गया। तो समीकरण चार से स्पष्ट है कि लेफ्ट हैंड साइड में एनवलोप तीन के बिंदु एक्स वाई पर स्पर्श रेखा की प्रवणता है और राइट हैंड साइड में वक्रकुल के किसी वक्र के लिए अल्फा बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा की प्रवणता है। तो दोनों ही प्रवणताएं बराबर है, इसका मतलब दोनों रेखाएं एक ही होंगी और एक ही होंगी तो इसका मतलब दोनों की यदि स्पर्श रेखाएं एक है तो इसका मतलब उस बिंदु पर वो दोनों कर्व स्पर्श करते हैं, ठीक है। अतः स्पष्ट है कि एनवलोप एवं वक्र के उभयनिष्ठ बिंदु पर स्पर्श रेखाओं की प्रवणता समान है, अतः उभयनिष्ठ बिंदु पर स्पर्श रेखा एक ही है, अर्थात वे इस बिंदु एक्स वाई पर स्पर्श करते हैं। यही अपने को इस थ्योरम में सिद्ध करवाया है। एक थ्योरम और, और देखते हैं इस प्रमेय नंबर टू, ठीक है। इसमें ये क्या सिद्ध करवाना चाह रहा है कि वक्र कुल के किसी भी वक्र का कोई भी विचित्र बिंदु है सिंगुलर पॉइंट उसके एनवलोप पर होता है, ठीक है, सिंगुलर पॉइंट उसके एनवलोप पर होता है। ये सिद्ध करना है अपने को, तो अपने को वक्र कुल की इक्वेशन तो यही दे रखी है f x y alpha equal to zero, ठीक है। और यहाँ पर जो विचित्र बिंदु है, विचित्र बिंदु के लिए del f del x equal to del f del y equal to zero होता है और दोनों बराबर होते हैं, ठीक है। तो इसके लिए कंडीशन क्या है, सिंगुलर पॉइंट के लिए del f del x equal to del f del y equal to zero. तो इसको समीकरण नंबर दो से मैंने दिखा दिया है। अब आपको पता है कि एक्स वाई बिंदु पर डेल एफ डेल अल्फा तो जीरो होगा, तभी तो एनवलोप प्राप्त होगा ना। तो यदि अपन del f del y del f del alpha equal to zero प्राप्त कर लेते हैं तो इसका मतलब एनवलोप है वो उस विचित्र बिंदु उसको सेटिस्फाई करेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में समीकरण नंबर एक जो है एफ एक्स वाई अल्फा, उसको मैंने पार्शियल डिफ्रेंशिएशन कर दिया इसको, तो del f del x into d x plus del f del y into d y plus del f del alpha into d alpha equal to zero, ठीक है। तो यहाँ आपको पता है कि विचित्र बिंदु के लिए del f del x equal to del f del y equal to zero होता है, ये मान मैंने आपको रख दिया। तो अल्टीमेटली क्या मिला आपको, del f del alpha into d alpha equal to zero मिल गया। और इससे क्या मिला, डी अल्फा तो जीरो नहीं होता है, इसका मतलब del f del alpha equal to zero होगा, जो मैंने समीकरण नंबर तीन में दे रखा रखा है। तो अल्टीमेटली अपने को ये प्राप्त हो गया कि del f del alpha zero होगा, यही अपन सिद्ध करना चाह रहे थे, है ना। सिद्ध होता है कि कुल के वक्रों के विचित्र बिंदु उसके Envelope पर स्थित होते हैं, ठीक है बच्चों। ये दोनों थ्योरम मैंने आपको सिद्ध करके बताया और Envelope कैसे निकालते हैं ये भी मैंने बताया। अब अपन इस पे आधारित कुछ सवाल करते हैं जिससे आपको ये एक्सप्लेन हो जाएगा कि किस तरीके से सवाल आते हैं और उनका Envelope किस तरीके से निकाला जाता है। तो ध्यान में तो अपने को ये रखना है कि Envelope की निकालने के लिए पहले तो वक्र की समीकरण होती है, उसको फिर अपना अल्फा के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं, वो जो डेल एफ डेल अल्फा आएगा वो इक्वल टू जीरो कर देंगे, तो एक समीकरण तो del f del alpha equal to zero से मिल जाएगी, एक वक्र की समीकरण, इन दोनों से अपन अल्फा का विलोप कर देंगे तो अभिष्ट समीकरण जो प्राप्त होगी वो आपकी Envelope की समीकरण होगी, ठीक है। ये मैंने आपको अभी बता भी दिया। तो इस पर आधारित अपन सवाल करके देखते हैं जिससे आपको प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। मान लीजिए यहाँ एग्जाम्पल नंबर वन में आपको सवाल दे रखा है A x sec alpha minus B y cosec alpha equal to A square minus B square, कोई वक्रकुल का समीकरण है, आपको ज्ञात करना है Envelope, ठीक है। यहाँ पर अल्फा प्राचल है, तो समीकरण नंबर एक से मैंने इसको वक्रकुल के समीकरण को दिखा दिया। अब अपन डी एफ डी अल्फा निकालेंगे ना, तो एक्स के रेस्पेक्ट, वो अल्फा के रेस्पेक्ट में समीकरण नंबर एक को पार्शियल डिफ्रेंशिएशन करेंगे, ठीक है। तो ये मैंने कर दिया, यहाँ से आपको टेन अल्फा मिल जाएगा, तो टेन अल्फा इक्वल टू आ गया आपके minus B y upon x का whole power one by three, जो समीकरण नंबर दो में मैंने आपको दिखा रखा है, ठीक है। अब त्रिकोणमिति से आप जानते हैं टेन अल्फा के one plus tan alpha tan square alpha क्या होता है, सेक स्क्वायर अल्फा होता है, ठीक है। तो इस फॉर्मूले में यदि यदि मैं टेन अल्फा का मान रख दूंगा तो सेक स्क्वायर अल्फा की वैल्यू मिल जाएगी। टेन अल्फा का मान अपन समीकरण नंबर दो से रख देते हैं, तो सेक स्क्वायर अल्फा क्या मिल गया आपको, one plus b y upon x का whole by three by two, ठीक है। इसको मैंने थोड़ा सरल कर लिया और सेक को कॉस में कन्वर्ट कर लिया, ठीक है। तो cos alpha is equal to क्या आ गया, plus minus a x whole power one by three upon नीचे आ गया रूट ऑफ एक्स की two by three plus b y की टू बाई थ्री, ठीक है। ये समीकरण नंबर तीन में मैंने कॉस अल्फा की वैल्यू प्राप्त कर ली, ठीक। अब मेरे को साइन अल्फा की वैल्यू भी निकालनी है, तो अब कॉस और साइन में संबंध होता है, sine square plus cos square equal to one होता है, तो यहाँ साइन स्क्वायर अल्फा क्या आ जाएगा, One minus cos square alpha के बराबर। तो कॉस अल्फा की वैल्यू मैं समीकरण नंबर तीन से रख देता हूँ, ठीक है। तो साइन स्क्वायर अल्फा मिलेगा, उसका अंडर रूट कर देंगे दोनों तरफ का, तो साइन अल्फा की वैल्यू मिल जाएगी। तो साइन स्क्वायर अल्फा क्या मिल गया आपको, बी वाई की पावर टू बाई थ्री ऊपर और नीचे मिल गया ए एक्स की power two by three plus B Y की पावर टू बाई थ्री। इसलिए साइन अल्फा क्या मिल गया आपको, माइनस प्लस, इसमें थोड़ा सा आपको नेगेटिव पॉजिटिव का साइन का ध्यान रखना पड़ेगा, साइन अल्फा इसलिए, तो साइन अल्फा में माइनस ऊपर आएगा माइनस और प्लस नीचे आएगा, तो minus B Y one by three upon root of under under root नीचे आ जाएगा ए एक्स की power two by three plus B Y की टू बाई थ्री। ये समीकरण नंबर चार में मैंने साइन अल्फा की वैल्यू दिखा रखी है, समीकरण नंबर तीन में अपने को कॉस अल्फा की वैल्यू मिल गई, ठीक है। तो साइन अल्फा कॉस अल्फा की वैल्यू मिल गई और वक्र का समीकरण आपको अल्फा में दे रखा है, तो यदि ये साइन अल्फा कॉस अल्फा की वैल्यू वक्र के समीकरण में अपन रख देंगे तो अल्फा आपका विलोपित हो जाएगा, ठीक है। ये काम करते हैं जिससे आपको प्राप्त होने वाली समीकरण अनुवालोप प्राप्त हो जाएगी। तो समीकरण नंबर तीन और चार से साइन अल्फा और कॉस अल्फा के मान समीकरण नंबर एक में रखने पर से अपने अर्थात अल्फा का विलोपन करने पर, तो ये मैंने रख दिए और इससे ये इस तरीके से प्राप्त हो गया। अल्टीमेटली सॉल्व करने के बाद में आप ध्यान देंगे कि आपको जो ग्रीन बॉक्स में दे रखा है वो समीकरण मिल जाएगा अल्फा का विलोपन के बाद में, ठीक है। यह है A x square A x two by three plus B y two by three equal to A square minus B square का whole power two by three. तो यही आपका अभिष्ट अनुवालोप है, ठीक है बच्चों। तो आपको अल्टीमेटली समझ में आ गया इस सवाल के बाद में, ठीक है। तो इस तरीके के सवाल आप भी करने की कोशिश करेंगे तो आपको काफ़ी कुछ सवाल की स्थिति क्लियर हो जाएगी। ज़्यादा डिफिकल्ट कुछ है नहीं। वक्रकुल का समीकरण आपको अल्फा में दिया हुआ रहेगा, del F del alpha equal to zero से आप कोई एक इक्वेशन और प्राप्त करें जो del F del alpha equal to zero और वक्रकुल के दोनों समीकरण जो समीकरण उनसे अल्फा का विलोप कर देंगे तो वन विलोप प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके के इस पर आधारित कुछ सवाल है वो भी आप करने की कोशिश करें, ठीक है बच्चों। तो आज का लेक्चर मैं यहीं समाप्त करता हूँ। Okay, thank you very much.